Welcome to the session guys, my name is Shubham Suryavanshi और ये एक वन शॉट सॉल्यूशन है किसका, application of first order Differential Equations का। ठीक है ना, सी <clears throat> बहुत ही सिंपल तरीके से हम इन क्वेश्चंस को देखने वाले हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंटली पहले आपको बता दूं कि हम करने क्या क्या वाले हैं। ठीक है, तो जैसे ही आपने इसके पहले वाला वीडियो देखा था, मैंने एक और वन शॉट सॉल्यूशन बनाया था, वो पिछले यूनिट का था। ठीक है, ये आपके नेक्स्ट वाले सेकंड यूनिट का वन शॉट सॉल्यूशन है। इस पर्टिकुलर यूनिट में आपको ओवरऑल छह चीजें हैं पढ़ने के लिए। ठीक है, है ना। ऑब्वियसली अब तक सिलेबस तो पता चल गया होगा, orthogonal, Newton's law, electrical circuits, linear, rectilinear motion, heat flow and last में क्या आता है आपका सिंपल हार्मोनिक मोशन। ठीक है, अब इन अलग अलग वैरायटी से आपसे कौन कौन से टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं और पिछले चार साल में क्या क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं, वो सारे हम डिस्कस करने वाले हैं। So all the previous question papers. ठीक है, साथ ही साथ आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने एक एनालिसिस कर रखा है कि सेकंड यूनिट से आपके क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे जा रहे हैं। 2020 के पेपर में कैसे पूछे गए, 22 में कैसे पूछे गए, 23 में कैसे गए। ठीक है, तो इसको देख के आपको बहुत अच्छे से एक अंदाजा आ जाएगा कि किस तरीके से आपकी यूनिवर्सिटी वर्क कर रही है और आपसे क्वेश्चंस पूछ रही है। ठीक है, है ना। ऑल्सो मैं स्क्रीन शेयर करके दिखाता हूँ, जैसे मैंने फर्स्ट वाले यूनिट के टाइम पे दिखाया था, इस टाइप से मेरे पास कुछ क्वेश्चन पेपर्स अवेलेबल है, है ना। तो उन क्वेश्चन पेपर्स, ये पिछले तीन चार साल के क्वेश्चन पेपर्स हैं। ठीक है, तो इनमें जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चंस जो है हम आज कवर करने वाले हैं। ठीक है, चलिए सो आगे बढ़ते हैं एंड सबसे पहले अपने यूनिवर्सिटी के पूछने का पैटर्न जो है उसे देख के थोड़ा समझ लेते हैं कि कैसे वर्क हो रहा है। ठीक है ना, ओके, सो जैसे मैंने कहा था कि ओवरऑल आपके पास छह चीजें हैं पढ़ने के लिए। ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी निकालना बहुत ही ज्यादा आसान होता है। ठीक है, तो इससे जो भी क्वेश्चन आता है मैं सिंपली बोल सकता हूँ कि ये बहुत ईजी क्वेश्चन आने वाला है। न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग भी उतना ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, ये भी थोड़ा आसान टाइप का ही है। ठीक है, तो एक क्वेश्चन ऑर्थोगोनल से, एक क्वेश्चन न्यूटन से हमेशा फिक्स ही है। ठीक है, साथ ही आपके इलेक्ट्रिकल सर्किट्स में एक क्वेश्चन आरसी से और एक क्वेश्चन एलआर से, ये भी फिक्स है। रेक्टिलिनियर मोशन से भी एक क्वेश्चन आना हंड्रेड परसेंट फिक्स है और हीट फ्लो या फूरियर्स लॉ ऑफ कंडक्शन से भी एक क्वेश्चन आना फिक्स है। तो ये तो एक दो तीन चार पांच छह हो गए, लेकिन क्वेश्चन तो एग्जाम में तीन ही आते हैं, और में भी तो आते हैं ना, है कि नहीं। तो इन्हीं पांचों से मैंने क्वेश्चंस देख रखे हैं, इन्हीं छह से मैंने क्वेश्चंस देख रखे हैं। ठीक है, है ना। तो आपको सिंपली दिखा देता हूँ। 2020 की अगर हम बात करें तो 2020 में ऐसे क्वेश्चन पेपर आता है, राइट। क्वेश्चन पेपर में question number one A B C पूछता है या फिर और में ए बी सी पूछता है वापस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू होना चाहिए था यहाँ पे, question number two A B C पूछता है। ठीक है, तो बेसिक एरर है गाइस। ठीक है, अरे छोटे मोटे एरर के लिए तो माफ कर दिया करो यार आप, है ना। तो question number two A B and C. Okay now so पहला क्वेश्चन उसने न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग का पूछा, दूसरा उसने एलआर का पूछा, तीसरा रेक्टिलिनियर मोशन का पूछ लिया। और मैं उसने बोला कि आप एक ऑर्थोगोनल का कर दीजिए, एक आरसी का कर दीजिए और एक हीट फ्लो का कर दीजिए। सेम पैटर्न उसने 2022 में भी रिपीट किया, उसी सेम ऑर्डर में, है ना। Newton's law, LR, rectilinear, orthogonal, RC, Fourier. Newton's law, LR, rectilinear, orthogonal, RC, Fourier. तो मुझे इतना तो समझ में आ चुका है कि यार पैटर्न मेरा फिक्स है, इसी सर्टेन पैटर्न में यूनिवर्सिटी पूछने वाली है। ठीक है, है ना। तो अब किसी किसी के दिमाग में ऐसा आ रहा होगा कि ठीक है, तो मैं नीचे वाले तीन को छोड़ के मैं अगर सिर्फ ऊपर वाले तीन करके चल जाऊं तो काम बनेगा क्या?
हाँ, अगर आपके पास समय बहुत कम है तो आप ऐसा सोच सकते हैं और आप ऐसा कर भी सकते हैं, ठीक है। लेकिन UNIVERSITY UNIVERSITY है, है ना, आ, थोड़े अगर मजे ले लिए उसने चेंज करके तो आपकी दिक्कत हो सकती है। मेरा काम था आपको फिलहाल बताने का कि क्या क्या पैटर्न है और किस तरीके से पूछा जा रहा है, ठीक है, है ना। सो, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, पिछले चार साल में पूछे गए सारे क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। ऑल्सो हर एक क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन आपको उस टॉपिक के बारे में दूँगा। ओके, तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं। एंड शुरुआत में सबसे पहला टॉपिक, सबसे इजी वाला हम कौन सा उठाएँगे, ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी का, ठीक है। अगर ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी की मैं बात करूँ तो ओवरऑल मेरे पास में दो अलग टाइप के रिप्रेजेंटेशंस होते हैं, ठीक है, है ना। सो एक होता है मेरा कैसा, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट वाला सिस्टम। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट वाले सिस्टम का मतलब क्या है, हर एक चीज आपकी एक्स और वाई के फॉर्म में रिप्रेजेंट होती है, ठीक है, है ना। मतलब आपकी अगर इक्वेशन होगी तो वो कुछ ऐसी होगी, y square is equal to four a x हो जाएगी, या फिर y is equal to x square plus c, कुछ इस तरीके से। पोलर में हर एक चीज जो होती है वो आर और थीटा के फॉर्म में होती है, है ना। तो मतलब r square is equal to a sine theta या ए साइन टू थीटा, इस तरीके से हो जाएँगे, ठीक है। सो एग्जाम में क्वेश्चन आपको पोलार में से भी आ सकता है, एग्जाम में क्वेश्चन आपको कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम से भी आ सकता है। दोनों ही क्वेश्चंस को सॉल्व करने का एक सिंपल सा प्रोसेस होता है, उस प्रोसेस को मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, है ना। सो अगर आपके सामने कोई क्वेश्चन कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम का आता है तो आप क्या करेंगे, आप सिंपली बोलेंगे कि यार जो भी आपके सामने इक्वेशन दी हुई है, ठीक है, आप उस इक्वेशन को सबसे पहले डिफरेंशिएट करेंगे। किसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे, एक्स के रिस्पेक्ट में। तो वो इक्वेशन क्या बन जाएगी, वो इक्वेशन एक Differential Equation बन जाएगी, है ना। अब आपको उस Differential Equation में क्या करना है, ऑब्वियसली बात है Differential Equation तो dy by D x का टर्म रहेगा, ठीक है। तो आपको इस dy by D x को minus d x upon d y से रिप्लेस करना है। तो ये रिप्लेस करने की वजह से वो अब भी Differential Equation रहेगी, लेकिन वो कोई ऐसी वैसी Differential Equation नहीं रहेगी, अब वो ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी की Differential Equation बन जाएगी। और इस Differential Equation को मेरे को सॉल्व करना है तो मैं क्या करूँगा, किसी भी Differential Equation को सॉल्व करने के लिए हम इंटीग्रेट करते हैं। तो जैसे उसको सॉल्व कर दूँगा, इंटीग्रेट कर दूँगा, तो वापस से वो Differential Equation बन जाएगी, ठीक है। लेकिन अब, अब जो ये Differential Equation बनेगी वो किसकी बनेगी, आपकी ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी की Differential Equation बनेगी, है ना। तो एक नॉर्मल इक्वेशन को, नॉर्मल इक्वेशन को, ठीक है, सॉरी इंटीग्रेट करूँगा तो Differential Equation नहीं बनेगी, वो सिर्फ एक नॉर्मल सी इक्वेशन बनेगी, जिसे हम क्या बोलेंगे, that will be called as the orthogonal trajectory. So एक नॉर्मल सी इक्वेशन को मैं डिफरेंशिएट करके क्या बना रहा हूँ, Differential Equation. इसमें dy by D x को minus d x upon d y लिख रहा हूँ, तो अब ये इक्वेशन क्या कहलाएगी, ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी की Differential Equation. अब इसको अगर मैं सॉल्व कर लूँ तो Differential Equation सॉल्व होने के बाद में क्या बनती है, Differential Equation से सिर्फ इक्वेशन बन जाती है। और वो किसकी इक्वेशन बनेगी, क्योंकि मैं ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी की इक्वेशन सॉल्व कर रहा हूँ तो वो ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी की इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है, समझ में आया। वही चीज यहाँ पर करना है आपको साइड में, जहाँ पे आपको आर और थीटा के फॉर्म में चीजें गिवन है। तो नॉर्मली आपके सामने एक इक्वेशन है, कोई भी इक्वेशन हो सकती है, यही इक्वेशन हो सकती है। इसको डिफरेंशिएट करोगे तो ये क्या बन जाएगी, एक Differential Equation, ठीक है। अब उस Differential Equation में ऑब्वियसली आपने कहा थीटा के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट किया तो डी बाई डी थीटा आएगा, आर प्रेजेंट है तो d r by d theta आ जाएगा।
इस d r by d theta को अगर मैं minus r square d theta by d r से रिप्लेस कर दूँ तो अब ये Differential Equation तो रहेगी, बट अभी क्या कहलाएगी, ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी की Differential Equation. अब Differential Equation को सॉल्व करना मतलब इंटीग्रेट करना, तो इंटीग्रेट करने के बाद अब ये Differential Equation नहीं बनेगी, सिर्फ ये एक ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी की नॉर्मल सी इक्वेशन बन जाएगी। सो, एक नॉर्मल सी इक्वेशन को उसकी ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी में कन्वर्ट करने का ये सिंपल सा प्रोसेस होता है। ओके, अब प्लीज मेरे चैनल पे जाकर प्लेलिस्ट चेकआउट करो। यूनिट टू की मैंने पूरी प्लेलिस्ट बनाए रखी है, उसमें हर एक तरीके से डिटेल में मैंने बहुत क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराए हैं। ये एक वन शॉट सॉल्यूशन है, तो हमारा फोकस कहाँ होना चाहिए, थोड़ा कंसेप्ट डिस्कस किया, थोड़ा सा कंसेप्ट का रिवीजन हुआ बेसिकली, और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व किया। मैं डीप डाउन ज्यादा क्वेश्चंस आपको नहीं सॉल्व कराऊँगा। अगर आपको बेसिक से पूरा चाहिए है तो मेरा सजेशन रहेगा कि आप वन शॉट को ना देखें, ठीक है, अगर आपके बेसिक ठीक नहीं है तो। ओके, और अगर थोड़े भी बेसिक ठीक है तो आप फिर देख सकते हैं। जिसके बेसिक ठीक नहीं है चैनल पे जाओ, प्लेलिस्ट में यूनिट टू का पूरा प्लेलिस्ट अवेलेबल है, उसे चेक कर लो। पाँच छह वीडियो है, आराम से तीन चार घंटे में हो जाएगा बैठोगे तो, ठीक है। चलिए, सो अब हम शुरुआत करते हैं अपने क्वेश्चंस की। सबसे पहले आता है हमारा एक बेसिक सा question, find the orthogonal trajectories for the family of curves y is equal to m x, ठीक है। देखो ये क्वेश्चन अभी तक एग्जाम में पूछा नहीं है, ठीक है, मैं बस एक सिंपल सा एग्जांपल ले रहा हूं आपको बताने के लिए कि किस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारा प्रोसेस था बड़ा सिंपल सा कि मेरे पास कोई भी इक्वेशन आती है, let's say y is equal to m x, एक इक्वेशन आ गई। सबसे पहली स्टेप में मैं इसे डिफरेंशिएट करूंगा विद रिस्पेक्ट टू x, ठीक है। सो ये बनेगा क्या, d by d x of y is equal to d by d x of m x, ठीक है। तो डिफरेंशिएट करने के बाद में ये इक्वेशन बन जाएगी d y by d x is equal to, मेरा m तो कांस्टेंट है, m into d x by x क्या बचेगा वन, ठीक है। तो अल्टीमेटली मेरी इक्वेशन क्या बची, d y by d x is equal to m. Now जब भी हम एक Differential Equation बनाते हैं तो we have to make sure कि हमारी Differential Equation में कोई भी कांस्टेंट नहीं होना चाहिए, ठीक है। कांस्टेंट नहीं होना चाहिए तो मुझे क्या करना पड़ेगा, जो भी मेरे पास कांस्टेंट है ना उस कांस्टेंट को रिमूव करना पड़ेगा। कैसे रिमूव करेंगे, यहाँ की हेल्प से, है ना। तो मेरे पास जो इक्वेशन थी उसकी हेल्प से मैं m की वैल्यू निकाल सकता हूँ, m is equal to y by x। मैं इसी वैल्यू को उठा के यहाँ पुट कर दूंगा, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या बन जाएगा, dy by d x is equal to m की जगह मैं क्या लिख दूंगा, y by x, ठीक है। तो अब बन चुकी है प्रॉपर Differential Equation, ठीक है। अगला स्टेप क्या है, एक बार Differential Equation मिल गई तो हमें क्या करना है, रिप्लेस करना है। किसको, dy by D x को रिप्लेस करना है minus d x upon d y से, है ना। तो बड़ा सिंपल तरीका है, dy by D x की जगह पे मैं क्या रख दूंगा, और यहाँ पे आप स्टेटमेंट लिख भी सकते हैं, ठीक है, इनफैक्ट लिखना ही चाहिए आपको। So replace d y by d x by minus d x upon d y, ठीक है, हाँ। तो dy by d x बन जाएगा minus d x upon d y is equal to, साथ में क्या रहेगा, y upon x ही रहेगा, ठीक है। एक बार हमने इसको रिप्लेस कर दिया तो ये क्या बन गई, ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी की Differential Equation. अब इसको सॉल्व करने के लिए मुझे सिंपली क्या करना है, इंटीग्रेट करना है। तो क्या मैं डायरेक्टली इसको ऐसे इंटीग्रेट कर दूंगा? नहीं, हम थोड़े समझदार लोग हैं, हम ऐसा डायरेक्ट इंटीग्रेशन नहीं करते हैं। इंटीग्रेशन करने से पहले हम ध्यान रखते हैं क्या कि हम सारे एक्स वालों को एक साथ रखें, है ना, और सारे वाई वालों को एक साथ रखें, ठीक है। तो मैं एक्स को इधर लेके जाऊँगा, minus x d x is equal to y d y, है ना। तो सारे एक्स वाले एक साथ हो गए हैं, सारे वाई वाले एक साथ हो गए। अब मैं इंटीग्रेशन कर सकता हूँ बढ़िया से, ठीक है। ये क्या बनेगा, minus times of x square by two is equal to y का integration is y square by two plus एक कांस्टेंट डाल देंगे हम यहाँ पे क्या, सी, ठीक है। सो आई होप आपको ये समझ में आ रहा होगा, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, कुछ नहीं करना था इसमें, बेसिक क्वेश्चन था, ठीक है, है ना। सो, अब अगर मैं इसमें थोड़ा सा आगे बढ़े तो क्या कर सकते हैं, वाई स्क्वायर बाय टू को इधर ले लो, so this becomes minus x square by two minus y square by two is equal to c, ठीक है ना। अब अगर आप चाहें तो अपने क्वेश्चन को सिर्फ यहीं पे छोड़ सकते हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ पे भी छोड़ के चले जाते हैं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर आप थोड़ा समझदारी से खेलें तो इसको दो स्टेप आगे जाके अगर लिख के आएँगे, है ना, एग्जामिनर थोड़ा सा खुश हो जाएगा आपसे, है ना। वो बोलेगा कि यार नहीं यार, लिखने वाला बंदा थोड़ा समझदार बंदा है, ठीक है। क्या करोगे, इस माइनस को बाहर लेके इधर रख दो और टू से मल्टीप्लाई कर लो, तो इक्वेशन क्या बन जाती है आपकी, x square plus y square is equal to minus इधर जाएगा तो माइनस सी, टू मल्टीप्लीकेशन में क्या तो माइनस टू सी, है ना। इनफैक्ट इनफैक्ट ये पूरा पूरा कांस्टेंट है, मैं इसे फाइनली माइनस टू सी की जगह पे सी स्क्वायर भी लिख सकता हूँ, ठीक है, है ना। तो सी स्क्वायर लिखने से फायदा क्या हुआ कि मुझे एक फैमिलियर सी इक्वेशन मिल गई। उस फैमिलियर सी इक्वेशन को हम क्या बुलाते हैं, इक्वेशन ऑफ अ सर्कल, ठीक है, है ना। सो एंड पार्ट में अगर आप यहाँ तक लिख के आओगे थोड़ा सा अच्छा रहेगा आपके लिए। ओके, सो प्रोसेस बड़ा सिंपल था हमारा। क्या प्रोसेस था कि जो भी इक्वेशन आपको गिवन है आप पहले उसे डिफरेंशिएट करेंगे तो वो क्या बन जाएगी, एक Differential Equation. ध्यान रखना है Differential Equation में हमें मेक श्योर करना है कोई कांस्टेंट नहीं होना चाहिए। तो जब भी कोई कांस्टेंट आता है तो हम अपने क्वेश्चन की मदद से उस कांस्टेंट को रिप्लेस करते थे वेरिएबल के फॉर्म में, तब बन जाती है पक्की वाली Differential Equation. एक बार पक्की वाली Differential Equation बन गई तो क्या करोगे, उसमें जो dy by D x का टर्म है we have to replace it by minus d x upon d y, है ना। This is equal to y by x. अब क्या है, अब इंटीग्रेट करना है, कैसे करें, डायरेक्ट कर देगा इंटीग्रेशन? नहीं नहीं, हर एक एक्स वाले टर्म को एक साथ रखें, हर एक वाई वाले टर्म को एक साथ रखें, फिर इंटीग्रेट करें आप, तो फिर काफी आसानी से आपका आंसर आ जाएगा। और लास्ट में थोड़ा मॉडिफाई करके एक अच्छी सी इक्वेशन बना दोगे तो वो भी ठीक हो जाएगा, ठीक है। चलिए, किसी को अगर डाउट आ रहा है कि भैया माइनस टू सी को सी स्क्वायर कैसे लिख दिया, तो देखो यार सी कांस्टेंट है, वो कुछ भी हो सकता है, तो उसको सी स्क्वायर भी लिखा जा सकता है, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। ये एक्चुअल क्वेश्चन है जो आपसे एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, है ना। So just for the reference अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ, आपके पास पिछले साल के पेपर्स होंगे तो बहुत अच्छी बात है, आ, नहीं भी हैं तो मैं दिखा देता हूँ। सबसे पहला वाला क्वेश्चन, तो अपना क्वेश्चन क्या था, हाँ, x square plus two y square is equal to c square, ठीक है, दो हजार तेईस बीस के एग्जाम में पूछा गया। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। नहीं, r is equal to a sine theta, ये वाला तो ओके, तो ये मेरा पोलार वाला क्वेश्चन है। तो पोलार को क्वेश्चन करने का तरीका भी आपको पता ही होगा, राइट, है ना।
सो इस क्वेश्चन को मैं डिस्कस नहीं करूँगा क्योंकि जैसे मैंने कहा कि वन शॉट है, इसमें बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, है ना। सो इस क्वेश्चन को आप खुद से बाद में प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ और मैं एक्चुअल क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछा गया वो आपको करा देता हूँ, ठीक है। सो मार्च 2020 में ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था, x into y is equal to c, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन में मेरे पास जो इक्वेशन है पहले हम उसको लिख लेते हैं। So this is my given equation. अब क्या करेंगे, क्योंकि मेरा रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम है ना, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम एक्स और वाई है, so we will differentiate with respect to x. Okay, so अगर मैं दोनों साइड डिफरेंशिएट करता हूँ विद रिस्पेक्ट टू एक्स तो ये बन जाएगा d by d x of x y is equal to d by d x of c, ठीक है, सी इज अ कांस्टेंट। अब देखो यूवी रूल अब अलग जाएगा यहाँ पे, तो x as it is, d by d x of y will become d y by d x, ठीक है, प्लस नेक्स्ट में मेरा वाई एज इट इज और d by d x of x मतलब क्या बनेगा one, okay, is equal to constant का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा जीरो। सो मेरे पास बच रहा है क्या, x d y by d x plus y is equal to zero. तो ये क्या है, ये एक Differential Equation है। क्या इस Differential Equation में कोई भी कांस्टेंट प्रेजेंट है? नहीं यार, किस्मत अच्छी थी हमारी कि कोई भी कांस्टेंट प्रेजेंट नहीं था। नहीं था इसका मतलब क्या है कि बस इसी को यूज कर सकते हैं हम सॉल्व करने के लिए। अगली स्टेप में क्या करना है हमें, बहुत सिंपल सी स्टेप है कि आपको रिप्लेस करना है। क्या रिप्लेस करना है, रिप्लेस मेरा dy by D x का term by the term minus d x upon d y, ठीक है, है ना। तो चलिए रिप्लेस करते हैं इसको, हम लिख पाएँगे अब x into d y by d x की जगह पे बनेगा minus times of d x upon d y, ठीक है, plus y is equal to zero. तो अब जो ये Differential Equation बनी है ये एक ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी की Differential Equation है। इसे थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं तो minus x times of d x is equal to y इधर जाएगा तो माइनस टाइम्स ऑफ वाई और डी वाई मल्टीप्लिकेशन में गया तो माइनस वाई डी वाई, ठीक है। ओके, सो ये हमारे पास आ चुकी है आ, हमारी Differential Equation, ठीक है। अब मुझे क्या करना चाहिए, इस Differential Equation को सॉल्व कर लेना चाहिए। सॉल्व करने से क्या होगा, सॉल्व करने से मुझे जो भी आंसर मिलेगा that will be the actual equation, ठीक है, है ना। सो सॉल्व करने का मतलब क्या, दोनों साइड में आप इंटीग्रेट करते हैं, ठीक है, है ना। सो यहाँ लिख देते हैं integration of minus x d x is equal to integration of minus y d y. Minus x का इंटीग्रेशन क्या होगा, minus times of x square by two, minus y का इंटीग्रेशन क्या होगा, minus times of y square by two, plus एक कांस्टेंट डालना जरूरी है, ठीक है। इसको इधर लेके आएँगे, so this basically becomes y square by two minus times of x square by two is equal to c. Two को एलसीएम लेके उधर लेके चले जाओ तो y square minus x square is equal to two times of c. I hope आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, कोई दिक्कत की बात नहीं थी, आराम से फोकट के पाँच नंबर है यार ये तो, ठीक है। क्या करा, बेसिक आपने डिफरेंशिएट करके Differential Equation बनाया, उसमें dy by d x को minus d x upon d y से रिप्लेस किया। रिप्लेस करने के बाद में आपको जो इक्वेशन मिली उस इक्वेशन को आपने डिफरेंशिएट कर दिया, एक्स सारे एक साइड रख के, वाई सारे एक साइड रख के, काम खत्म, ठीक है, है ना।
सो, अगर ये स्टेप किसी को यहाँ पे समझ में नहीं आई हो, ठीक है, कभी कभी कुछ लोग कमेंट में पूछ लेते हैं। चलिए आपकी खुशी के लिए यहाँ बीच की स्टेप लिख देते हैं। तो यहाँ पे एक्चुअली हुआ क्या था, x into minus d x था यहाँ पे, ठीक है, नीचे था क्या आपका dy, ठीक है, this is equal to minus y हो गया था। फिर अगली स्टेप में जो dy था वो यहाँ चल के ये बन गया था स्टेप, ठीक है। चलो पाँच नंबर हाथ में आ गए, सवाल अगला वाला देखते हैं। देखिए मार्च 2023 में पाँच नंबर का ये सवाल पूछा गया ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी का, है ना। तो एक रिक्वेस्ट है, वीडियो पॉज करके खुद से ट्राई करें, और अगर ट्राई हो जाता है तो फिर सॉल्यूशन चेक कर लें, ठीक है। Now find orthogonal trajectories of the family of the curves given by this. Steps follow करना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपनी इक्वेशन उठाएँगे, x square plus two y square is equal to c square, ठीक है। अब हमें क्या करना है, I have to differentiate with respect to x. So दोनों साइड हम क्या करेंगे, डिफरेंशिएशन। सो ये क्या हो जाएगा, differentiating with respect to x, तो d by d x of x square plus two y square, ठीक है, is equal to this becomes d by d x of constant का whole square, correct. So d by d x of x square क्या बनेगा बताइए, टू एक्स बनेगा plus two times of d by d x of y square. यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, आपका d by d x of y square जो है वो कैसे कैलकुलेट होगा देखते हैं जरा, ये तो जीरो बनेगा। तो अगर मेरे पास नीचे की तरफ डी एक्स होता है और ऊपर मुझे वाई स्क्वायर को करना है, तो कंपोजिट वाला सीन आता है। इसमें क्या करते थे हम, इसको हम ऐसे लिखते थे कि y चाहिए ना तो मुझे नीचे भी y चाहिए रहता है, ठीक है। तो हम बेसिकली क्या करते थे, इसमें multiplication and division by d y करते थे, ठीक है। तो ये क्या बनता था, ये टर्म पूरा एक साथ लिखा जाता था, है ना। So this becomes what, d by d y of y square, ये टर्म पूरा एक साथ आ गया into d y by d x, ऐसे कन्वर्ट होता था। और d by d of y square मतलब टू वाई हो जाएगा। So this basically becomes two y d y by d x, ये प्रोसेस होता था, है ना। तो आप सिंपली बोल सकते हो, आप यहाँ लिख पाओगे two x plus two into d y by, इसका क्या बनेगा, two y d y by d x, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो। ये जो एक्स्ट्रा कराया मैं फिलहाल इसे हटा देता हूँ, सिर्फ सीखने के लिए था, आप में से काफी लोगों को ये चीज पहले से पता भी होगी, करेक्ट। ओके, सो इसे और लिखें तो क्या बनेगा, टू एक्स, और टू एक्स क्यों लिखना है यार, मैं इस पूरी इक्वेशन को टू से डिवाइड कर देता हूँ। ये क्या बनेगा, x plus two y into d y by d x is equal to zero. तो ये आपके सामने आ चुकी है एक नॉर्मल सी Differential Equation, ठीक है। अब हम क्या करें, एक बार आपके सामने एक नॉर्मल सी Differential Equation आ गई तो उस Differential Equation में जो भी आपका d y by d x का टर्म होता है उस d y by d x के टर्म को हम minus d x upon d y से रिप्लेस करेंगे, ठीक है, है ना। तो आप यहाँ लिख सकते हैं replacing the term d y by d x by the term minus d x upon d y, ठीक है, है ना। तो देखिएगा क्या बनेगा ये, x plus two y into d y by d x को लिखेंगे हम minus times of d x upon d y is equal to zero. चलिए, so two y into Okay minus two y d x upon d y is equal to कितना? माइनस एक्स ठीक है? सो माइनस से माइनस कटेगा और आप लिख पाओगे यहाँ पे two y d x upon d y is equal to x ठीक है? और एक काम कर लेते हैं, इस डी वाई को हम ऊपर भी ले सकते हैं, है ना? सो, अगली स्टेप यही लिख दें क्या? Two y d x is equal to x times of d y ठीक है? तो यहाँ तक करने के बाद मुझे पता है कि अब मुझे इंटीग्रेशन करना है तो क्या मुझे डायरेक्टली ऐसे इंटीग्रेशन कर देना चाहिए? नहीं नहीं ऐसे थोड़ी करते हैं। इंटीग्रेशन करने से पहले I have to make sure कि सारे एक्स वाले टर्म्स एक साथ है सारे वाई वाले टर्म्स एक साथ है ठीक है है ना? तो सेकेंड सो अब हमें क्या करना चाहिए? सिंपली सारे एक्स वाले टर्म्स एक साथ वाई वाले टर्म्स एक साथ ठीक है? तो देखें जरा ये डी एक्स है तो एक्स को नीचे रख लें है ना? तो d x divided by x है ना? और यहाँ पर क्या है आपके पास डी वाई तो नीचे क्या जाएगा वाई टू को इधर रखो इधर रखो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं इधर ही रहने देता हूँ, ठीक है है ना? So two d x by x is equal to d y by y है ना? अब जब मैंने सेपरेट कर लिया है तो अब इंटीग्रेशन करना ठीक रहेगा, ठीक है? So two one upon x का इंटीग्रेशन क्या होता है आपका? Log of x is equal to one upon y का इंटीग्रेशन क्या होता है आपका? लॉग ऑफ़ वाई ठीक है? साथ में क्या लगाना है एक c so two log of x को मैं क्या लिख सकता हूँ? लॉग ऑफ़ एक्स का होल स्क्वायर क्यों? क्योंकि a into log of something is something to the power log of something ये ना मल्टीप्लिकेशन में कुछ हो तो लॉग की पावर में जाता है, ठीक है? अच्छा एक और मैं अच्छी चीज़ बताऊँ आपको, जब लॉग लॉग खेल रहे होते हो ना तो सी की जगह पे अगर आप लॉग ऑफ़ सी रखोगे ना तो ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, क्योंकि आप सी रखो चाहे लॉग ऑफ़ सी रखो, बात तो वही होती है तो हम सी लॉग ऑफ़ सी में से कुछ भी रख सकते हैं। फ़ायदा क्या हो जाता है लॉग ऑफ़ सी रखने का? फ़ायदा बेसिकली ये हो जाता है कि आप अगली स्टेप में क्या कर सकते हो बताऊँ? Log a plus log b क्या होता है? Log of a into b ठीक है? तो अल्टीमेटली आप इसको log of y into c लिख सकते हो, ठीक है? है ना? तो इससे फ़ायदा क्या हुआ? आप दोनों जगह से लॉग रिमूव करोगे तो x square is equal to y into c ये एक इक्वेशन बन जाती है। आप अगर ऐसा करके आते हो तो बहुत अच्छा है। अगर आप ऐसा करके नहीं आते हो, दिमाग में नहीं क्लिक हो रहा है तो भी कोई डरने वाली या टेंशन वाली बात नहीं है। आप इसको सी ही रहने दो, इसको लॉग वाई प्लस सी लिख दो और आप इस इक्वेशन को यहीं पर छोड़ दो तो भी आपका आंसर करेक्ट माना जाएगा, ठीक है? कोई आपको ऐसे परेशान नहीं करने वाला है कि क्यों तुमने लॉग ऑफ़ सी क्यों नहीं लिया, कोई सजा नहीं देगा आपको, ठीक है? लिखना है लिखो, नहीं लिखना है नहीं लिखो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है? चलो, मार्च 2023 में आया हुआ क्वेश्चन खत्म कर चुके हैं, अब बढ़ेंगे हम मार्च 2022 में आए हुए क्वेश्चन की तरफ़, ऑर्थोगोनल ट्रैजेक्टरीज का, ठीक है? सो आर थीटा वाला क्वेश्चन है है ना? तो क्या करें, स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन शुरू करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले आपके सामने आ, क्या है यहाँ पे r square is equal to a sine two theta, ठीक है? सो इसे लिख लेते हैं। So this is equal to a into sine of two theta, ठीक है? अब हमें क्या करना है, डिफरेंशिएट करना है, किसके रिस्पेक्ट में? आर थीटा वाला क्वेश्चन है तो थीटा के रिस्पेक्ट में करेंगे।
सो, बड़े ध्यान से स्टेप बाय स्टेप डिफरेंशिएशन करना है। D by d theta of r square is equal to d by d theta of sine two theta ठीक है? ओके नहीं ए भी है साथ में यार भूल कैसे गए उसको? कांस्टेंट है तो क्या हुआ? इज़्ज़त तो देनी पड़ेगी, ठीक है? ना d by d theta of r square देखो यार ये डायरेक्टली तो नहीं हो सकता, है ना? यहाँ पे डी बाई डी आर करना पड़ेगा, है ना? So d by d r करेंगे पहले, फिर ये होगा। तो डी बाई डी आर करेंगे तो आर स्क्वायर कितना बनेगा? टू आर ठीक है? And this will become what d r upon d theta ठीक है? ये स्टेप समझ में नहीं आई हो तो मैं यहाँ करके दिखाता हूँ, ठीक है? D by d theta of r square करना है तो ये डायरेक्टली नहीं हो सकता, नीचे मुझे डी आर चाहिए रहता है, ठीक है? तो अगर इस तरीके से हो तो हम इतने वाले पार्ट को डिफ्रेंशिएट कर लेंगे, ठीक है है ना? सो अब ये क्या बनेगा? D r square by d r is basically two r ठीक है? And two r d r upon d theta basic सा रूल होता है ओके रूल बड़ा इंपॉर्टेंट है प्लेलिस्ट पे जाके वीडियो मेरे चेक कर लीजिए अगर आपको इस रूल्स के बारे में पता नहीं है तो ठीक है? This is equal to a मेरा कांस्टेंट है साइन ऑफ़ टू थीटा का डिफरेंशिएशन क्या होगा? Cos of two theta into two theta का differentiation is multiplication by two basic formula of differentiation ठीक है ना? ना आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, इस टू से टू को काट दो फटाफट से, ठीक है? तो अल्टीमेटली क्या बच रहा है? R of d r upon d theta is equal to a into cos two theta अब सबसे इंपॉर्टेंट बात बताऊँ स्टार्टिंग से मैंने बताया था कि जब भी आप एक Differential Equation लिखते हैं तो उसमें आपका कोई कांस्टेंट प्रेजेंट नहीं होना चाहिए। यहाँ पे डिफरेंशिएशन के बाद भी एक कांस्टेंट प्रेजेंट है तो मुझे इस कांस्टेंट को एलिमिनेट करना पड़ेगा। कैसे करेंगे? स्टार्टिंग में जो डेटा गिवन है उससे एलिमिनेट हो सकता है। ए की वैल्यू यहाँ से क्या लिख सकते हैं? इस साइन टू थीटा को नीचे लेके जाएँ तो r square divide by sine two theta हो सकता है, ठीक है? तो हम वही चीज करेंगे, r into d r upon d theta is equal to a की जगह क्या लिख सकते हैं हम? R square by sine two theta, ठीक है? So r square divided by sine two theta, okay, multiplied by यहाँ पे क्या है आपके पास में? कॉस टू थीटा, ठीक है? चलिए, सो ये बन चुकी है फाइनली आपके पास एक Differential Equation, ओके। नाउ इस इक्वेशन को आगे फर्दर सॉल्व करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? रिप्लेस करना पड़ेगा। किसको रिप्लेस करना पड़ेगा? जो आपका d r upon d theta है ना, इसको रिप्लेस करना पड़ेगा मुझे minus r square d theta by d r से, ठीक है? ये रूल है आपका। सो, लिखिए जरा, अब रिप्लेसमेंट करने के बाद r into d r by d theta का हम क्या लिखेंगे? Minus times of r square d theta by d r, ठीक है, है ना? दिस इज इक्वल टू यहाँ पे आर स्क्वायर है आपके पास में, cos two theta by sine two theta क्या हो जाता है आपका? कॉट ऑफ टू थीटा, ठीक है। चलो यहाँ पे कैंसिलेशन हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। यहाँ पे दो आर है, यहाँ पे तीन आर है, तो ये क्या बचेगा? दो आर से दो आर कटेंगे तो minus r, minus r d theta by d r is equal to cot of two theta, ठीक है। अब क्या हम इंटीग्रेशन डायरेक्टली कर सकते हैं? नहीं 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 कर सकते। सारे थीटा वाले टर्म्स को एक साथ लिखिए, सारे आर वाले टर्म्स को एक साथ लिखिए, फिर ही सोचना है आपको इंटीग्रेशन करने के बारे में, ठीक है यार। चलो तो सारे डी थीटा थीटा वाले एक साथ लिखते हैं, तो ये क्या बनेगा? One upon Cot of two theta into d theta is equal to minus times of d r divided by r ठीक है? सो कॉट टू थीटा नीचे आ गया d theta by cot two theta and d r by minus r अब देखिए, इसको और अच्छे से क्या लिख सकते हैं हम? कॉट टू थीटा की जगह मैं लिख सकता हूँ tan two theta so tan two theta d theta is equal to minus of d r by r अब अगर मैं इंटीग्रेशन करने जाऊँगा, सारा थीटा एक साथ है, सारा आर एक साथ है। सो टेन टू थीटा का इंटीग्रेशन क्या होता है? Log of sec two theta ठीक है है ना? तो ये हो जाएगा log of sec two theta और डिवीज़न में क्या आएगा? इस टू थीटा का differentiation which is two basic formula है, पता होना चाहिए आपको। So minus one upon r का क्या हो जाएगा? Log of r plus c लिखना है सी लिख सकते हो, ठीक है? अब इस क्वेश्चन को अगर यहीं छोड़ दोगे तो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। थोड़ा अच्छे से इस क्वेश्चन को अगर करके दिखाना चाहते हो तो क्या करना, यहाँ पे प्लस लॉग ऑफ़ सी लिख देना। लॉग ऑफ़ सी लिखोगे तो क्या हो जाएगा? Log of c minus log of r तो ये क्या हो जाएगा? Log of c by r ठीक है? सो, इससे हम आगे स्टेप में जाके थोड़ा अच्छे से और लिख सकते हैं ठीक है? तो वैसे मैं बोल रहा हूँ यहाँ तक भी छोड़ के आओगे तो भी चलेगा ओके? लेकिन अगर इससे बेटर और आगे लिख के दिखाना है आपको स्टेप में तो आपकी मर्ज़ी इस टू को यहाँ पे लेके आप उसे कन्वर्जन कर सकते हैं। बट बोलूँगा पछड़े में मत पड़ो फालतू ठीक है? चलिए ना आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अब हमारे सिलेबस में और क्या पढ़ने के लिए है ठीक है। सो नेक्स्ट है आपका Newton's law of cooling okay देखो न्यूटन्स लॉ ऑफ़ कूलिंग एक बहुत ही सिंपल सा चैप्टर है और इसमें जो क्वेश्चन सबसे पूछे जा रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा इजी है, ठीक है है ना? So I simply tell you कि किस तरीके से आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है? ना d theta by d t is equal to minus k into theta minus theta naught ठीक है? This is the general equation जो हमें हर एक क्वेश्चन में यूज़ करनी है, जो कि न्यूटन्स लॉ ऑफ़ कूलिंग के लिए पूछा जा रहा है, ठीक है है ना? ना सबसे पहली बात कि क्वेश्चन पता कैसे चलेगा न्यूटन्स लॉ ऑफ़ कूलिंग का है, ठीक है? सो क्वेश्चन की लैंग्वेज देख के आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि न्यूटन्स लॉ ऑफ़ कूलिंग का है ना? तो न्यूटन्स लॉ ऑफ़ कूलिंग में होता क्या है, मैं आपको एक अंदाज़ा दे देता हूँ, है ना? तो लैंग्वेज पढ़ के आपको समझ में जाएगा ओके सो मान लीजिए कि एक बकेट है है ना? उस बकेट में आपने क्या करा है? पानी भर दिया, हरा थोड़ी ना होता पानी। एक बकेट है, उस बकेट में आपने क्या कर दिया? पानी भर दिया, ठीक है है ना? सो पानी भरने की वजह से पानी का अपना खुद का एक टेम्परेचर होता है, ठीक है? उसके बाद फिर आपने क्या किया? आपने एक बॉल उठाई, ठीक है? और उस बॉल को इसके अंदर डाल दिया, ओके? डालने से पहले आपने बॉल को बहुत ज़्यादा हीटअप किया था और बॉल का जो टेम्परेचर था वो था 200 डिग्री सेंटीग्रेड का। अब इसे आपने पानी में डाल दिया है और पानी का जो टेम्परेचर है लेट्स से वो कितना है 10 डिग्री सेंटीग्रेड का, ठीक है? तो क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा ठंडा है और क्योंकि बॉल बहुत ज़्यादा गर्म है तो बॉल अपनी हीट जो है वो पानी को देने लगेगी, है ना? सो धीरे धीरे बॉल का टेम्परेचर जो है वो कम होता जाएगा। तो अब हम ये बोल सकते हैं कि यार ये जो 10 डिग्रीज है ये किसका टेम्परेचर है? इसकी सराउंडिंग का टेम्परेचर है बॉल के आसपास। 200 डिग्री सेंटीग्रेड क्या है? बॉल का खुद का टेम्परेचर है। कब? Initially time is equal to zero पे। तो जब कोई ऑब्जेक्ट जो है वो गर्म से ठंडा हो रहा होता है धीरे धीरे, ठीक है है ना? कैसे? सराउंडिंग में अपनी हीट रिलीज़ करके, ठीक है? तो उस केस में अगर मुझे टेम्परेचर वगैरह एक सर्टेन टाइम पर निकालना है तो हम किससे निकाल सकते हैं? आपके न्यूटन्स लॉ ऑफ़ कूलिंग से निकाल सकते हैं, ठीक है? इसलिए आपको क्वेश्चन में हमेशा temperature of the body, temperature of the surrounding ऐसी चीजें लिखी रहेगी।
So temperature of body, temperature of surrounding लिखा रहा, मतलब क्वेश्चन किसका, न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग का। अब इसको सॉल्व करने का तरीका बड़ा ही सिंपल है। मेरे सामने जो इक्वेशन लिखी है ना, आपको बस इसी इक्वेशन को स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करते जाना है, ठीक है। सो आपके पास क्या था, d theta by d t is equal to minus k times of theta minus theta naught, ठीक है। तो आप क्या करोगे, सिंपली इस थीटा माइनस थीटा नॉट को नीचे ले लोगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपके सारे थीटा एक साथ होने चाहिए, है ना, ओके। और इस डी टी को ऊपर ले लोगे, minus k times of d t, क्योंकि अब सारे थीटा एक साथ है और ये कांस्टेंट इधर है, अब आप दोनों साइड में डिफरेंशिएशन कर सकते हो, ठीक है, है ना। तो इसके बाहर करो, इसके अंदर करो, कोई फर्क नहीं पड़ता, तो कांस्टेंट है। तो integration of one upon theta, है ना, तो क्या हो जाता है, log of theta. So this basically becomes log of theta minus theta naught is equal to minus k into some constant, sorry t. इसके साथ में क्या लगेगा, एक कांस्टेंट लगेगा। तो अल्टीमेटली हर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको जो जनरल इक्वेशन यूज करनी है वो होने वाली है कि आपकी log of theta minus theta naught, ठीक है, is equal to minus k t plus a. तो एक Differential Equation को सॉल्व करके हम क्या बना रहे हैं, एक नॉर्मल सी इक्वेशन बना रहे हैं। Theta is the temperature of the body at any time t. तो इस टाइम पे जो बॉडी का टेम्परेचर होगा वो होगा थीटा, सराउंडिंग का टेम्परेचर इज थीटा नॉट, ठीक है। के इज द कंडक्टिविटी, कांस्टेंट होता है ये, ठीक है ना, कंडक्टिविटी नहीं सिर्फ कांस्टेंट होता है ये, ओके। कंडक्टिविटी तो उधर आता है फूरियर में, और ए इज ऑल्सो कांस्टेंट। मतलब क्या है, सिंपल सा लॉजिक बन रहा है कि अगर मुझे इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो मुझे कहीं ना कहीं से मुझे ए और के की वैल्यू पता होनी चाहिए। अगर मुझे ए और के की वैल्यू पता हो जाएगी तो किसी भी टाइम पे मैं थीटा की वैल्यू निकाल पाऊंगा, क्योंकि थीटा नॉट की वैल्यू तो मुझे गिवन होती है, ठीक है। समझ में आया? क्वेश्चन दिखा देते हैं। नहीं आ रहा हो, डिटेल अगर एक्सप्लेनेशन चाहिए है तो सिंपली आप मेरे चैनल पे जा सकते हैं, प्लेलिस्ट में जाके चेकआउट करो, वहां पर स्टेप बाय स्टेप मैंने इसका एक प्रॉपर वीडियो बनाया, कम से कम सात आठ क्वेश्चन डिस्कस करवाए, ठीक है। चलो क्वेश्चन देख लेते हैं और क्वेश्चन पढ़ के फटाफट से सॉल्व कर लेते हैं। मार्च 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है ये, ठीक है। क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले क्या करें, जो भी गिवन डेटा है उसको आप लिख लें, ठीक है, है ना। चलो, so body is heated to 110 degree centigrade and placed in air at 10 degree centigrade, ठीक है। सो बॉडी को हीट कर दिया कहाँ पे, 110 डिग्री पे, ओके। एंड 110 डिग्री पे डालने के बाद उसको हवा में प्लेस कर दिया, ठीक है। तो अब आप इमेजिन कर सकते हो कि एक 100 डिग्री, 110 डिग्री के टेम्परेचर का बॉल है जिसको हम ऐसे हवा में रख दे रहे हैं, ठीक है। तो इतना पढ़ के हमें तुरंत लिख देना है कि भाई इनिशियल टेम्परेचर मतलब T is equal to zero वाले टाइम पे, जस्ट जैसे बॉल को हवा में रखा है, तो उस वक्त जो टेम्परेचर है, टेम्परेचर को हम थीटा से डिनोट करते हैं, वो किसके बराबर है, 110 डिग्री के बराबर है, ठीक है। हवा में रखा हुआ है, हवा उसकी सराउंडिंग हो गई, मतलब सराउंडिंग का temperature theta naught is equal to कितना है, 10 डिग्री का है। ऑब्वियस सी बात है 110 और 10 का डिफरेंस है तो फिर धीरे धीरे जल्दी से आपका टेम्परेचर कम होने लगेगा। Now after one hour its temperature is 60 degree centigrade, मतलब जब टाइम की वैल्यू वन आवर के बराबर हो गई है ना, सो उस वक्त टेम्परेचर कितना हो रहा है आपका 60 डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर। अब कभी कभी लोग इसको मिनट में कन्वर्ट कर देते हैं, फ्रैंकली मैं ये बोलूंगा एक चीज आवर में है तो सब कुछ आवर में लिखना है, एक चीज मिनट में तो सब कुछ मिनट में रखना है। आपसे पूछ रहा है how much time is it required for it to cool to 30 degree centigrade. उसका कहना है कि जब थीटा मेरा 30 डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर हो जाए तो यहां तक पहुंचने का आप क्या बताएं, समय बताएं, ठीक है। चलिए, ओके, सो निकालना आपके लिए बिल्कुल मुश्किल नहीं होने वाला है। कैसे? क्योंकि हमें पता चल चुका है क्वेश्चन किसका है, न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग है। कैसे पता भी है? सराउंडिंग में रख के किसी चीज का टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है तो obviously Newton's law of cooling का, ठीक है। तो हम फॉर्मूला यूज करने वाले हैं, वो हमारा बेसिक सा फॉर्मूला है। क्या फॉर्मूला होगा? वही जो अभी अभी पढ़ा था कि, अ, अलग से कलर में देखेंगे हम, ठीक है, है ना। सो फॉर्मूला हमारा बड़ा सिंपल था, क्या? D theta by D T is equal to, है ना, minus K times of theta minus theta naught, ठीक है। आगे फर्दर सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, इसको नीचे लेके आते हैं। So d theta upon theta minus theta naught is equal to minus k into dt. अब हम दोनों साइड में क्या करेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे। तो ये क्या बनेगा, this basically becomes log of theta minus theta naught, ठीक है। This is equal to minus k है तो माइनस के इंटू टी, है ना, प्लस सम कांस्टेंट सी दिया करता था मैं, इधर ए लेना शुरू कर देता हूँ मैं, ठीक है। सी भी लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता यार, आर सी आर सी सर्किट में ए ले लेंगे, ठीक है। So minus K T plus C. Now okay, so log of theta minus theta naught is equal to minus kt plus c. This is the case. <clears throat> अब मुझे क्या करना है, मुझे बताना है कि अगर मेरा टेम्परेचर किसके बराबर होता, नहीं, अगर मेरा थीटा, हाँ, अगर मेरा टेम्परेचर किस क्या होता, 30 डिग्री के बराबर होता, तो उस वक्त घड़ी में टाइम कितना हो रहा होता। तो थीटा के रिस्पेक्ट में मुझे किसकी वैल्यू बतानी है, टेम्परेचर की वैल्यू बतानी है, ठीक, सॉरी टाइम यार, टी टाइम टेम्परेचर गड़बड़ कर रहा है। सो थीटा टेम्परेचर पे कितना टाइम होगा वो बताना है। तो थीटा टेम्परेचर पे कितना टाइम होगा कैसे बता सकते हैं, जब मुझे किस किस की वैल्यू पता होनी चाहिए, थीटा नॉट की वैल्यू पता होनी चाहिए, हाँ जी पता है। मुझे इस कांस्टेंट की वैल्यू पता होनी चाहिए, वो भी पता है क्या, नहीं वो नहीं पता है, तो ये मिसिंग है मेरे पास। और मुझे इस सी की वैल्यू पता होनी चाहिए, ये भी मिसिंग है, ठीक है। तो अब हमारा सबसे पहला ऑब्जेक्टिव क्या है, इस के और सी की वैल्यू निकालें। अगर मुझे एक बार के और सी की वैल्यू मिल गई तो फिर मेरा काम बन जाएगा। कैसे निकालेंगे, गिवन इन्फॉर्मेशन से। सबसे पहले इन्फॉर्मेशन क्या है, T is equal to zero पे टेम्परेचर 110 डिग्री है, तो पुटअप कर दो, ठीक है। ऑल्सो आगे बढ़ने से पहले इस स्टेप को और एक स्टेप में लिख लो, क्या, log of theta minus theta naught की वैल्यू पता ना मुझे कितनी है, 110 डिग्री, ठीक है। This is equal to minus of K T plus C. Next पहली कंडीशन यूज करते हैं कि मुझे गिवन है at T is equal to zero the temperature theta is 110, put up कर दीजिए यहाँ पे, ठीक है। सो लॉग ऑफ 110 माइनस 10 मतलब 100 is equal to minus K into at T is equal to 0 plus C. So log of 100 is basically equal to कितना, सी। तो क्या आ गया आपको यहाँ से, सी का वैल्यू आ गया, ठीक है। एक बार सी का वैल्यू आ गया तो अब आपको थोड़ी सी मेहनत करके के की वैल्यू भी निकालनी है, ठीक है। तो के की वैल्यू कैसे निकालेंगे, ये इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी यूज हो चुकी है, अब इस इन्फॉर्मेशन को यूज करो कि थीटा इज इक्वल टू 60 होता टी इज इक्वल टू 1 पे, ठीक है, है ना। तो सबसे पहले, सबसे पहले तो इस सी की वैल्यू यहाँ पे डाल देते हैं और अपनी इक्वेशन ठीक कर लेते हैं, ठीक है। तो log of theta minus theta naught is कितना, 10 is equal to minus K into T plus C कितना आया था, लॉग ऑफ 100, ठीक है। तो ये हो गया मेरे पास में इक्वेशन। अब इसमें मुझे क्या ढूंढना है, के ढूंढना है। कैसे ढूंढेंगे, इस इंफॉर्मेशन से। तो theta is equal to 60 put up करो यहाँ पे, so this is log of 60 minus 10 is 50 is equal to माइनस के टाइम कितना पुट करना, एक घंटा। ध्यान रखिएगा टाइम वन आवर में लिख रहा हूँ, है ना? सो, आगे भी मुझे टाइम को वन आवर मतलब आवर्स में लिखना पड़ेगा लॉग ऑफ़ हंड्रेड ठीक है? So this is what log of fifty minus log of hundred is equal to minus times of k a minus b क्या हो गया? Log of one by b ठीक है? है ना? So this is equal to minus k please ध्यान रखिएगा कि आप यहाँ पे जो लॉग यूज़ करते हैं वो लॉग नहीं यूज़ करना, वो एल एन यूज़ करना है, ठीक है? तो लॉग ऑफ़ 0.5 मत लेना यहाँ पे। एल एन ऑफ़ 0.5 लेना है, ठीक है? That is something that needs to be remembered छोटी छोटी चीज़ें लिखते जाओ एग्ज़ाम टाइम में अगर प्रैक्टिस करके नहीं गए हो तो ध्यान नहीं आएगा, ठीक है? So L N of fifty by hundred मतलब L N of zero point five minus zero point six nine तो minus zero point six nine is equal to minus times of k minus से माइनस कटेगा तो के की वैल्यू कितनी होगी? ज़ीरो पॉइंट सिक्स नाइन तो अब आ चुका है मेरा के एक बार के आ गया तो मेरा काम बन जाएगा। इस के की वैल्यू उठा के यहाँ पुट कर देते हैं, ठीक है? तो चलिए इक्वेशन देखते हैं क्या हो जाएगी। ओ जगह नहीं है अपने पास में। जस्ट अ सेकेंड थोड़ा हटा के जगह बनाता हूँ। देख रहे हो, समझ में आ रहा है क्वेश्चन कुछ डिफ़िकल्ट नहीं था स्टेप बाय स्टेप आपको सॉल्व करना था, ठीक है? जगह बना दें थोड़ी। ओके सो फाइनली हम बोल सकते हैं कि हमारी जो इक्वेशन बनेगी वो क्या बनेगी? Log of theta minus theta naught is ten is equal to minus times of k कितना आ रहा है? 0.69 0.69 into T plus C कितना आया था हमारे पास में? सी आया था लॉग ऑफ़ हंड्रेड ठीक है? तो ये हमारी एक फाइनल इक्वेशन है। इस फाइनल इक्वेशन में दो ही चीज़ें मिसिंग है। एक क्या है? थीटा और दूसरा क्या है? टी तो अगर मुझे एक की वैल्यू पता हो तो दूसरा निकल सकता है। मतलब मुझे अगर टाइम पता हो तो टेम्परेचर निकल सकता है, टेम्परेचर पता हो तो टाइम निकल सकता है। यहाँ क्या पता है मुझे? यहाँ पे उसने बोला है भाई टेम्परेचर पता है, समय बताना है आपको, ठीक है? टेम्परेचर कितना गिवन है हमें? तीस डिग्री सेंटीग्रेड तो पुटअप कर देंगे। So log of thirty minus ten is twenty is equal to minus point six nine इसका रिस्पेक्टिव टी बताना है प्लस लॉग ऑफ़ हंड्रेड ठीक है? Again log of twenty minus log of hundred is equal to minus point six nine times of t तो ट्वेंटी बाय हंड्रेड बनेगा मतलब log of two log of two को ध्यान रखना L N point two sorry L N point two लेना है तो minus one point six so minus one point six zero nine is equal to minus point six nine times of t तो यहाँ से टी कितना आ रहा है? One point six zero nine divided by point six nine two point three three ठीक है? सो ये हो जाएगा आपका क्या? Time and this will be in terms of hours ठीक है? है ना? सो आई आपको समझ में आ गया होगा। सिंपल सा क्वेश्चन था स्टेप बाय स्टेप आपको सॉल्व करना था। लॉग जब भी लोगे तो एल एन लेना है प्लीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है? चलिए। सो दो क्वेश्चंस मैंने आपको करा दिए न्यूटन्स लॉ में और पूछा गया क्या? और एक क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है? Now this is a question which is similar to the previous one ठीक है? तो मैं इसको वापस से अलग से लिख के नहीं करा रहा हूँ, ठीक है? दो बार पूछा गया, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, जो हमने एग्जैक्टली यहाँ पे किया था, वही सारा सेम प्रोसेस आपको यहाँ पे भी फॉलो करना है, ठीक है? करके दिखा दें। चलो, दिखाई देते हैं यार, ठीक है?
ओके, अब क्योंकि हमने थोड़ा बेसिक क्लियर कर लिया है, ज्यादा डीप डाउन ट्रेनिंग नहीं करेंगे, फटाफट से सॉल्व करना शुरू करेंगे, ठीक है। तो चलो क्या क्या गिवन है देखो, फटाफट लिखते हैं। So body originally at 80 degree centigrade, मतलब इनिशियली जब स्टार्ट किया गया है T is equal to zero पे temperature is given as 80 degree centigrade, ठीक है। Cools down to 60 degree centigrade in 20 minutes, मतलब जैसे ही मेरा टाइम पहुंचा 20 के बराबर तो टेम्परेचर पहुंच गया कितना, 60 डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर, है ना। Temperature of air being 40 degree centigrade, मतलब जो थीटा नॉट है उसकी वैल्यू है वो कितनी है, 40 डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर, ठीक है। What will be the temperature of body after 40 minutes, मतलब जब t is equal to 40 हो जाएगा उस वक्त बॉडी का टेम्परेचर कितना होगा ये बताना है, ठीक है। इंफॉर्मेशन सेट है, इक्वेशन हमें याद है, इक्वेशन हमें क्या यूज करनी है, d theta by d t is equal to minus k times of theta minus theta naught, ठीक है। अब इनको हम ले लेंगे नीचे, so d theta upon theta minus theta naught is equal to minus k times of d t. दोनों साइड में कर देंगे हम इंटीग्रेशन, तो ये क्या बनेगा, simply log of theta minus theta naught is equal to minus k t, है ना, प्लस एक कांस्टेंट डालना पड़ेगा, ठीक है। अब हमारा ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए, हमने पिछले क्वेश्चन में भी देखा था, ऑब्जेक्टिव होना चाहिए कि k की वैल्यू ढूंढनी है और c की वैल्यू ढूंढनी है, ठीक है। कैसे ढूंढेंगे, पहले तो जो गिवन इन्फॉर्मेशन है उसको लिख दो, क्या गिवन है, मुझे सराउंडिंग का टेम्परेचर गिवन है, ठीक है, तो लिख दिया हमने 40 degree, log of theta minus 40 is equal to minus k into T plus C. मुझे चाहिए k और c, कैसे निकलेगा, पहली इन्फॉर्मेशन क्या है, t is equal to zero पे थीटा इज 80, है ना, तो हम बोलेंगे कि जब हम थीटा 80 डाल रहे हैं तो 80 माइनस 40 क्या बचेगा, 40, ठीक है, is equal to minus k, t is equal to क्या है, 0 प्लस सी, ठीक है, है ना। तो यहाँ से ये क्या लिखा है, ये इसको स्पेसिफाई करिएगा प्लीज, है ना। तो at t is equal to zero theta is equal to हमने क्या डाला है, 80 डाला है यहाँ पे, है ना। तो ये बनेगा आपका log of 40 is equal to c। तो यहाँ से क्या आ चुकी है आपकी c की वैल्यू आ चुकी है, ठीक है। एक बार आपके c की वैल्यू आ गई तो आप इसे इक्वेशन में पुट अप कर दें, तो फाइनल इक्वेशन क्या बनेगी अब आपकी, log of theta minus theta naught मतलब 40 degrees is equal to minus k times of t plus c, c क्या है आपका log of 40 के बराबर, ठीक है। अब थोड़ी मेहनत कर दी, आप किसकी वैल्यू निकालनी, k की वैल्यू कैसे निकलेगी, अगली वाली इक्वेशन यूज करो कि t is equal to twenty पे थीटा कितना है, 60, ठीक है। चलिए यहाँ पे यूज करते हैं इसे। सो आप बोलोगे at t is equal to 20 theta is equal to 60, ठीक है, है ना। सो ये हो जाएगा log of theta 60 minus 40 is कितना, 20 is equal to minus k t, एक मिनट, हाँ t is 20, है ना, 20 ये टाइम है भाई, टेम्परेचर नहीं है, ध्यान रखना, गलती से ये डॉट लग गया है, ओके हटाओ इसको।
So minus K T plus C is log of forty okay तो चलिए, ये क्या हो जाएगा आपका log of twenty minus log of forty is equal to minus k times of twenty है ना? Log of a minus log of b is nothing but log of a by b. Log of 20 by 40 is equal to minus 20 times of k. Log of क्या बचेगा ये 0.5 और मुझे log नहीं, मुझे ln निकालना है यहाँ पे, ठीक है? सो कैलकुलेटर में मैं निकालूँगा ln of 0.5 है ना? सो, कितना हो गया? Minus zero point six nine. So minus zero point six nine is equal to कितना? Minus twenty k. Therefore the value of k is equal to 0.69 by 20. So this is 0.034. तो 0.034 आ रही है आपके k की वैल्यू। एक बार k की वैल्यू आ गई तो उसे उठा के यहाँ डाल देंगे, जैसे यहाँ पे डालेंगे मुझे मिल जाएगी इक्वेशन, और वो इक्वेशन किस किसमें रिलेशन दे रही होगी आपको, थीटा और टाइम में, है ना। अब थीटा और टाइम का अगर मुझे रिलेशन पता है तो मैं सिंपली क्या बोलूँगा कि भाई मुझे क्या निकालना है, t is equal to forty पे थीटा निकालना है, तो मैं इस t की वैल्यू रख दूँगा 40, 40 रखने से थीटा मिल जाएगा मुझे, k की वैल्यू ऑलरेडी हम यहाँ निकाल चुके हैं, ठीक है। पिछले वाले क्वेश्चन जैसा ही है, दो बार पूछ चुका है सेम, बिना इवन नंबर चेंज किए, तो तीसरी बार भी पूछ सकता है, ठीक है। चलो तो इसको देख लेना। सो, इसी के साथ हमारा न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग खत्म है और हम आगे बढ़ेंगे अब अपने अगले पड़ाव की तरफ, ठीक है, जो कि है हमारा इलेक्ट्रिकल सर्किट्स का, है ना। तो फटाफट से मैं आपको दिखा के बता देता हूँ कि यार इलेक्ट्रिकल सर्किट्स होते क्या हैं, कैसे वर्क करते हैं, इनकी इक्वेशंस कैसे बनती है और इन इक्वेशंस का सॉल्यूशन क्या निकलता है, ठीक है। चलो तो देखो यार यहाँ पे आरसी सर्किट है। आरसी सर्किट में क्या होता है, एक होता है हमारे पास में रेजिस्टेंस, ठीक है, और दूसरा क्या होता है हमारे साथ में कैपेसिटेंस। एल आर सर्किट आगे आएँगे इस पे, और यहाँ पे लगी होती है बैटरी जिससे निकलता है करंट जो यहाँ पे गोल गोल घूमता है, ठीक है। सो इक्वेशन जो बनती है ना आरसी सर्किट की, वो बनती है वोल्टेज ड्रॉप की वजह से, ठीक है। तो हम बोलते हैं भैया voltage drop across resistance plus voltage drop across capacitance is equal to total voltage, ठीक है। जो टोटल वोल्टेज V है, this is equal to voltage drop across the capacitance plus the voltage drop across the resistance. तो रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप क्या होता है, voltage is equal to current into resistance. तो यहाँ पे जो वोल्टेज ड्रॉप होगा that is I into R plus capacitance के अक्रॉस, तो आपने पढ़ा होगा एक फॉर्मूला होता है Q is equal to C into V, तो आपका Q by C is equal to क्या होता है, V, है ना। तो इसलिए वोल्टेज ड्रॉप अक्रॉस कैपेसिटेंस क्या होता है, Q by C, okay. Formula है, अगर याद है तो बहुत अच्छा है, नहीं है तो लिख लो, इज इक्वल टू वी। अब देखिए यहाँ तक तो आपने इसको लिख लिया, ओके। अब आगे अगर आपको इसकी इक्वेशन बनानी है, कैसे बनेगी, करंट जो होता है, current can be written as change charge, change in charge per unit time. So D Q by D T से रिप्लेस कर सकते हो करंट को। So D Q by D T into R plus Q by C is equal to क्या हो जाएगा वी. अब इस पूरी इक्वेशन को मैं आर से डिवाइड कर दूँगा, क्यों? क्योंकि मुझे यहाँ पर एक फैमिलियर सी इक्वेशन बनती हुई दिख रही है, plus one upon R C into Q is equal to क्या वी डिवाइडेड बाय आर, ठीक है। तो ये जो इक्वेशन आपको दिख रही है ये क्या है, एक Differential Equation है। कैसे पता एक Differential Equation है? क्योंकि दिख रहा है ना, आपने एक फॉर्मेट देखा होगा Differential Equation y का d y by d x plus p into y is equal to Q, okay. So यहाँ पे भी वही है, d Q by d t plus p into y is equal to Q. तो इसका पी क्या हो जाएगा वन अपॉन आर सी, इसका क्यू क्या हो जाएगा वी बाई आर. और Linear Differential Equation पिछले चैप्टर में ढंग से पढ़ी है तो उसका जनरल सॉल्यूशन भी पता होगा आपको। जनरल सॉल्यूशन क्या होता है इसका, है ना, Linear Differential Equation का जनरल सॉल्यूशन होता है, लिख के बताते चलिए, है ना। तो d y by d x plus p into y is equal to Q अगर है, ठीक है, where p and q are always in terms of x, तो इसका जनरल सॉल्यूशन होता था वाई इंटू ई की power integral p d x is equal to integration of q into e की power integral p d x का होल डी एक्स प्लस सी, ठीक है। तो अगर मेरे पास y की जगह पे यहाँ पे q डाल रखा है और x की जगह पे यहाँ पे t है, सो ये क्या बनेगी, linear in q, d q by d t. तो लीनियर इन q के हिसाब से इसका जनरल सॉल्यूशन क्या बनेगा, इसका जनरल सॉल्यूशन बनेगा q इंटू ई की पावर इंटीग्रल, इसका p बनेगा वन अपॉन आर सी, ठीक है। So this is one upon R C, और जो डी एक्स चल रहा होता है नीचे वही डी एक्स ऊपर भी चल रहा होता है, तो यहाँ डी टी चल रहा है नीचे तो यहाँ भी क्या चलेगा, डी टी चलेगा हर जगह, ठीक है, is equal to integration of Q, ये पूरा का पूरा वैल्यू क्यू के बराबर है। जिसने लीनियर नहीं पढ़ा है वो तो कोशिश भी मत करना इसको समझने की, ठीक है, है ना, जिसने लीनियर पढ़ा है उसी को ये समझ में आएगा, ठीक है। So integration of one upon R C D T, ठीक है, इस पूरे का डी टी प्लस सी। अब इसी को अगर हम सॉल्व कर लेंगे तो क्या बन जाता है, हमारा एक जनरल इक्वेशन बन जाता है, ठीक है, है ना। और उस जनरल इक्वेशन को सॉल्व करना बहुत आसान होता है, उसमें कोई भी कहीं से कहीं तक दिक्कत आपको नहीं होती है, ठीक है, है ना। अब मेरी एक, अब मेरी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात ध्यान से सुनो, ठीक है, है ना। जितने भी क्वेश्चंस आपके आरसी और एलआर सर्किट को लेके प्रीवियस ईयर्स में आए हुए हैं, ठीक है, है ना, वो सारे क्वेश्चंस मैंने कराए हैं, इनफैक्ट वही क्वेश्चंस मैंने कवर किए हैं, ठीक है। आपके आरसी सर्किट को लेके आपका प्रूफ करने के लिए क्वेश्चन आता है, ठीक है। आपके एलआर सर्किट को लेके आपका ऐसे इस टाइप का L N to L by R something करके ऐसे प्रूफ करने के लिए क्वेश्चन आता है, ठीक है। इनफैक्ट, इनफैक्ट, इनफैक्ट मैं आपको दिखाता हूँ कि ये इधर शो करके, ठीक है। सो यहाँ पर देखिए आपके सामने पेपर है, ओके। सो आपका ये वाला क्वेश्चन बहुत कॉमन क्वेश्चन है, कई बार पूछ चुका है, ठीक है। फिर आप अगर इसे थोड़ा सा ऊपर की तरफ जाएँ, ओके सो ये एग्जाम में पेपर में जो भी आपको क्वेश्चंस दिख रहे हैं, ठीक है, क्वेश्चन नंबर बी बोलो, ठीक है, क्वेश्चन नंबर ए बोलो, सी बोलो, ये जितने भी क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं, ठीक है, ये सारे क्वेश्चंस जो है वो मैं ऑलरेडी कवर करा चुका हूँ। कहाँ कवर करा चुका हूँ? मैंने इसका सेपरेट सबका एक एक सिंगल वीडियो बनाया हुआ है, ठीक है। सो क्यों मैं इस वीडियो में उन क्वेश्चंस को कवर नहीं कर रहा हूँ? क्योंकि ये वही फिक्स्ड क्वेश्चंस है जो एग्जाम में पहले भी पूछे जा चुके हैं, और ये वही फिक्स्ड क्वेश्चंस है जिनकी आने की पॉसिबिलिटी भी अभी फिर से है, ठीक है, है ना। सो आगे मेरी एक सिंपल सी बात मानो, ठीक है, मैं आपको बता रहा हूँ, 2020 का पेपर, ठीक है, इसमें जो भी क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं, ठीक है, साथ ही साथ 2022 का पेपर, इसमें जो भी क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं, 21-22 का, 2023 का पेपर, इसमें जो भी क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं, ठीक है, ये सारे के सारे क्वेश्चंस कहाँ पर कवर्ड है? एक सिंगल जगह पे कवर्ड है ये सारे क्वेश्चंस, ठीक है। क्या करना है, चैनल पे जाओ, प्लेलिस्ट है मेरी वहां पे, ठीक है, एम टू की प्लेलिस्ट, एम टू की प्लेलिस्ट में सर्च करो, उस प्लेलिस्ट में मैंने जितने भी क्वेश्चंस आपको करवाए हुए हैं, ठीक है, है ना, उन क्वेश्चंस में देखिएगा चार से पांच क्वेश्चंस है, है हर एक वीडियो में, तो आपको ये सेम टू सेम एग्जैक्टली ऐसे वाले क्वेश्चंस जो है वो वहां पर मिल जाएंगे, ठीक है, है ना। तो इसको जाके वहां पे प्लीज एक बार चेकआउट कर लो, आपका काम बन जाएगा। ओके, बस आपको वहां पे सिर्फ और सिर्फ दो क्वेश्चंस है जो नहीं मिलने वाले हैं, ठीक है। कौन से दो क्वेश्चंस नहीं मिलने वाले हैं? एक ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री का बी वाला पार्ट, एक ये क्वेश्चन वहां पे नहीं मिलने वाला है, तो इस क्वेश्चन को मैं अभी करके दिखा दूंगा, ठीक है, है ना। और एक कौन सा नहीं मिलने वाला है, नहीं बाकी सब मिल जाएंगे आपको, ठीक है। ये जो फोर्थ का बी वाला पार्ट दिख रहा है ना, ये वाला पार्ट भी मैं उसको वहां पे कई बार करा चुका हूँ, ठीक है, है ना। सो कुछ नहीं करना है, आप बस उस वीडियो को जाके देख लीजिए। आरसी का मैंने एक वीडियो बनाया है, एलआर का मैंने एक अलग वीडियो बनाया है, ठीक है, उनमें यही एग्जैक्टली सेम क्वेश्चंस कवर्ड है, ठीक है। ओके क्लियर। सो एकमात्र क्वेश्चन इन पिछले तीन साल के पेपर्स का मिला के, ठीक है, जो आपको नहीं मिलने वाला है उन वीडियोस में, वो कौन सा है? क्वेश्चन नंबर थर्ड का बी वाला पार्ट, ठीक है, मार्च 2020 के थर्ड का बी वाला पार्ट। बाकी ये जो दिखने रहे ना टू के एक्स बाय एम ले लो या जितने वाले दिख रहे हैं सब वहां पे कवर्ड है मेरे प्लेलिस्ट में, ठीक है। तो इसका जो थर्ड का बी वाला पार्ट है सिर्फ यही नहीं मिलने वाला है, तो इस क्वेश्चन को मैं आपको यहाँ करा देता हूँ, ठीक है। चलिए ध्यान से देखिएगा जिस जिसको जरूरत है। ओके सो या A voltage of E is equal to 20 e to the power minus 10t is applied at t is equal to 0. तो इंफॉर्मेशन जो है ना, उस इंफॉर्मेशन को मैं थोड़ा सा लिखते भी जाता हूँ, ठीक है। हाँ ओके, सो मेरे पास एग्जाम के लिए voltage of E is equal to minus ten T, voltage of E क्या हो गया ये? Voltage of E is equal to, मैं वीडियो पॉज करना एक बार क्वेश्चन लिख देता हूँ आपके लिए। Okay, so this is the question. आपको क्वेश्चन में क्या गिवन है, ईएमएफ गिवन है, E is equal to minus twenty to the power minus ten T. Initial T is equal to zero पे उसने बोला इंडक्टेंस जीरो पॉइंट फाइव एच का लगाया गया है, ठीक है। तो जैसे T is equal to initially zero पे ही आपका तुरंत करंट जनरेट होना शुरू हो रहा है, ठीक है। तो आप बोल सकते हो कि T is equal to zero पे करंट की वैल्यू भी क्या होगी, जीरो होगी, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन गिवन ही नहीं है, गिवन नहीं है, बट आप अपने पढ़ के बता पा रहे हो कि जैसे ही आप T is equal to zero पे स्विच ऑन करोगे तो उस मोमेंट पे तुरंत तो करंट की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। तो ये भी हमने लिख दिया, ठीक है। ये बेसिकली क्या है, एक एलआर सर्किट है, इस एलआर सर्किट का क्वेश्चन है। एलआर सर्किट का क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना पड़ता है, उसकी इक्वेशन लिखनी पड़ती है। तो एलआर सर्किट की इक्वेशन कैसी आती है, R into I plus L D I by D T, ठीक है। This is equal to E M F E. ये होती है एलआर सर्किट की इक्वेशन, आपको पता होगा, नहीं पता है तो जैसे मैं कह रहा था प्लेलिस्ट पे जाके चेकआउट कर लो, ठीक है, है ना। सो यहाँ पर है आपके पास में L D I by D T plus R times of I is equal to E, थोड़ा बेटर लिखा, ठीक है। इस पूरे इक्वेशन को आप एल से डिवाइड कर दीजिएगा। क्यों डिवाइड कर रहे हैं, सिंपल रूल था हमारा, किसका रूल था, अरे लीनियर का रूल था, is equal to E divided by L, okay. So now D I by D T plus R upon L into Y is equal to E by L, ये बेसिकली आपके सामने क्या बन चुका है, एक Linear Differential Equation बन चुका है, ठीक है। नाउ अगर एक Linear Differential Equation बन चुका है, मतलब अब हम इसका सॉल्यूशन लिख सकते हैं। सबसे पहले इसको थोड़ा मॉडिफाई करते हैं, जो जो एक क्वेश्चन में गिवन है वो वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पुटअप करते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन में क्या क्या गिवन है, देखो D I by D T को तो आप एज इट इज लिखोगे, प्लस मुझे रेजिस्टेंस की वैल्यू गिवन है कितनी है, हंड्रेड ओम्स, तो पुटअप कर दो hundred divided by inductance L की वैल्यू गिवन है कितनी गिवन है, जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। This is into current, this is equal to E M F, E M F मुझे twenty E to the power minus ten T given है, ठीक है, है ना, डिवाइडेड बाय इंडक्टेंस एल की वैल्यू कितनी गिवन है, जीरो पॉइंट फाइव गिवन है, ठीक है। चलो सो ये हो गया। इसको और अच्छे से करना है तो कैल्सी उठाओ अपना, और कैल्सी उठा के क्या करिएगा, आप इसे ठीक कर लीजिए, ये ऊपर जाएगा। सो वन थाउजेंड बाय फाइव, तो आर इक्वल टू क्या हो गया, प्लस फाइव टू ज़ा टेन, तो two hundred times of I is equal to two hundred five forty E to the power minus ten T, ठीक है। ये बन रहा है फर्दर इक्वेशन, ठीक है। अब आप देख सकते हैं this is purely in terms of Linear Differential Equation, और लीनियर है किसका, आई का, D I by D T plus two hundred this, ठीक है। ये वाला पार्ट हो जाएगा पी के बराबर, ये वाला पार्ट हो जाएगा क्यू के बराबर, ठीक है। तो आपको लिख के दिखा देते हैं, ये वाला पार्ट हो जाएगा पी के बराबर, ये वाला पार्ट हो जाएगा किसके, क्यू के बराबर, ठीक है, है ना। एक बार मिल गया, अब हम जनरल सॉल्यूशन लिख सकते हैं, ठीक है। तो general solution will be simply given by what, यहाँ लिखता हूं मैं, थोड़ी सी जगह बनाते हैं आपके लिए, रुको थोड़ा।
P और क्यू मुझे मिल चुके हैं। अब मैं क्या लिखूँगा इसका general solution. So my general solution is simply given by क्या, आई का है, सो आई इंटू ई की power integration of P D T. P कितना है मेरे पास में 200, ठीक है, डी टी लगेगा साथ में, इस पूरे का इक्वल टू क्यू, क्यू है मेरे पास में 40 ई की power minus ten T into E की पावर इंटीग्रल 200 डी टी, है ना, इस पूरे का डी टी प्लस सी। अब अगर आपको ये स्टेप समझ में नहीं आ रही है तो मैं आपको थोड़ा सा अच्छे से इस स्टेप का अच्छा एग्जाम्पल देता हूँ, ठीक है। देखिए आपके पास जब इक्वेशन होती थी क्या, d y by D x plus P into Y is equal to Q, तो हम इसका जनरल सॉल्यूशन कैसे लिखते थे, हम लिखते थे वाई इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर, जो क्या होता था ई की पावर इंटीग्रल पी, और इधर डी एक्स चल रहा था तो हर जगह क्या चलता था डी एक्स, है ना। Y is five into e की power integral P d x is equal to integration of Q into e की power integral P D x का होल डी एक्स प्लस सी। ये तरीका होता था हमारा लिखने का, करेक्ट, ठीक है। सो बस वही है, उस हिसाब से अगर हम देखें तो यहाँ पे D I by D T चल रहा है, मतलब लीनियर इन आई चल रहा है, तो वाई इंटू ई की पावर पी डी एक्स क्या हो जाएगा, आई इंटू ई की power integral P D T, ठीक है, इज इक्वल टू, यहाँ डी एक्स होता था, यहाँ पे डी टी चल रहा है, is equal to Q into E की power integral P D T का D T plus C, okay. अब इस स्टेप के बाद आपका क्वेश्चन पूरी तरह से खत्म है, कोई दिक्कत नहीं है। आप देखो क्या बनेगा, this is I into E की पावर इंटीग्रल 200 डी टी क्या बनेगा, 200 टी इज इक्वल टू पूरे का इंटीग्रेशन दिस इज 40, है ना, ऐसे थोड़ा यही लिखते हैं, ठीक है, 40 बाहर ले लो, इंटीग्रेशन ऑफ ई की power minus ten T into इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, ई की पावर 200 टी, ठीक है, इस पूरे का D T plus C. Now I into E की पावर में 200 t is equal to 40 into this can be further written as e की पावर, देखो बेसिस सेम है तो पावर साइड होंगे, 200 माइनस 10 कितना बचेगा आपका 190 टी, इस पूरे का डी टी प्लस सी, ठीक है। सो आई इंटू ई की पावर में 200 t is equal to 40 into e की पावर समथिंग का इंटीग्रेशन इज समथिंग ये होता है, और उसको हम डिवाइड करते हैं फिर इसके डिफरेंशिएशन से, तो ये आएगा 190 प्लस सी। ओके, सो ये हो चुका है हमारा लगभग पूरा काम, है ना। अब क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ है अभी भी, क्या करना है मुझे, सिर्फ इस सी की वैल्यू थोड़ी सी निकालनी है। तो क्या करें, चलिए थोड़ा सा वीडियो को पॉज करते हैं, है ना, और जगह बनाते हैं और फिर आपके लिए सी की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। ओके, तो मैं जगह नहीं बना रहा हूँ, मैं क्या करता हूँ इसी पूरे को उठा के नेक्स्ट पेज में लिखता हूँ। सो आई इंटू ई की power 200 t is equal to 40 this this plus C. Okay, so I into E की power 200 t is equal to 40 by 190 की पावर 190 टी प्लस सी। अब हम कैसे निकालेंगे सी की वैल्यू, देखो स्टार्टिंग में मुझे गिवन था कि t is equal to 0 पे स्टार्ट हो रहा है, मतलब t is equal to 0 पे करंट की वैल्यू क्या है, 0। तो हम इसी इन्फॉर्मेशन को यूज करेंगे, t is equal to 0 पे I is equal to 0 put up करेंगे, तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, 0 पुट अप करना है मुझे, है ना, कब, t is equal to 0 पे, ठीक है, है ना, इज इक्वल टू Forty by one ninety into e की पावर वन नाइनटी इंटू वापस से ज़ीरो, क्या बनेगा? ज़ीरो प्लस सी। तो e zero into something is what? Zero. तो zero is equal to forty by one ninety into e की power zero is one plus c. तो यहाँ से आप बोल सकते हो कि सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? Minus forty divided by one ninety. Okay, so एक बार आपके सी की वैल्यू आ गई तो आप सी की वैल्यू को यहाँ पुटअप कर देंगे तो हमारा इक्वेशन अच्छा बन जाएगा, ठीक है, है ना। चलिए यहाँ पुट कर देते हैं आपके लिए। तो आपका फाइनल इक्वेशन क्या बनेगा? आई इंटू ई की पावर में two hundred and T, two hundred T is equal to forty divided by one ninety into second, okay, this is e की पावर में one ninety times of t plus c, c की वैल्यू कितना है? दिए, so this is minus forty divided by one ninety. Okay, now मुझे क्या चाहिए था? मुझे चाहिए था क्वेश्चन में आई को is equal to something something, तो I is equal to something something show करना था, मतलब आई को छोड़ के बाकी सब कुछ मुझे इस साइड ले जाना चाहिए। तो यहाँ पर आई के साथ में ये भी प्रेजेंट है तो इसको इधर साइड लेके जाना चाहिए मुझे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, इस पूरे इक्वेशन को मैं ई की पावर टू हंड्रेड टी से डिवाइड कर रहा हूँ, है ना, इस पूरे इक्वेशन को ई की पावर टू हंड्रेड टी से डिवाइड कर रहा हूँ, तो क्या हो जाएगा, ये बचेगा सिर्फ आई, ये बचेगा फोर्टी बाय वन नाइनटी, है ना। ऑलरेडी ई की पावर में वन नाइनटी टी है, इसके डिविजन में क्या आ जाएगा आपके पास, ई की पावर में टू हंड्रेड टी, ठीक है, minus forty divided by one ninety, है ना, इंटू वन अपॉन ई की पावर में टू हंड्रेड टी, ठीक है। चलो, सो आप बोल पाओगे E I is equal to forty by one ninety, है ना, इंटू ई की पावर में one ninety T by two hundred T, तो बेसिस सेम है, डिवीजन है तो माइनस हो जाएगा। So one ninety T minus two hundred T, this becomes minus ten T minus forty divided by one ninety, और ये जो लिखा है इसको नीचे से ऊपर की तरफ लेके जाएंगे तो माइनस टू हंड्रेड टी बनेगा, ठीक है, है ना। अब इस फोर्टी बाय वन नाइनटी को अगर मैं कॉमन ले लूं तो मेरा क्वेश्चन जो है वो अब खत्म हो जाएगा, ठीक है। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा ये चीज, ठीक है। आखिरी की जो स्टेप है उसे और लिख लेते हैं, उसके पहले इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं, ओके। चलो, सो अगले स्टेप में आप क्या लिखोगे, हम इस फोर्टी बाय वन नाइनटी को कॉमन ले रहे हैं, ठीक है, है ना। और यहाँ पे क्या बचेगा आपके पास, ई की पावर में माइनस टेन टी, और इधर क्या बचेगा, माइनस ई की पावर में माइनस टू हंड्रेड टी, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया हमारा काम। और फोर्टी बाय नाइनटी को फर्दर कैंसिलेशन करना तो कैसे करेंगे, टू ट्वेंटी सा होता है और टू नाइन्टी फाइव सा, ठीक है। तो forty by one ninety is nothing but twenty by one ninety five, ठीक है। तो ये हो गया मेरा twenty by ninety five into e की power minus ten T minus e की power minus two hundred T, okay, ठीक है। लेंदी क्वेश्चन था, छह नंबर के लिए मेहनत करवा रहा है। स्टेप बाय स्टेप वापस देख लो क्या हो रहा है। सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन गिवन थी इंडक्टेंस एल के बारे में, रेजिस्टेंस के बारे में, तो आपको एल आर सर्किट समझ में आ गया। एल आर सर्किट समझ में आया तो आपने उसकी इक्वेशन लिखी। इक्वेशन लिखने के जो डेटा गिवन था उसे डाला, उसे डालने से आपकी बन रही एक क्या? Differential Equation. उस Differential Equation को हमने सॉल्व किया, सॉल्व करने से मुझे मिला ये। सॉल्व करने के बाद मुझे सी की वैल्यू की जरूरत थी, तो सी की वैल्यू कैसे निकलेगी? सी की वैल्यू निकलेगी इस इंफॉर्मेशन से कि जब स्टार्ट कर रहे हैं तो ऑब्वियसली करंट क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। सी की वैल्यू निकली, उसके बाद उसे हमने पुटअप किया, पुटअप करके थोड़ा सिंप्लीफाई किया और current is equal to something something निकाल लिया, ठीक है। बस यही एकमात्र क्वेश्चन है जो मेरे वीडियोस में अवेलेबल नहीं था, ठीक है। बाकी सारे क्वेश्चंस अवेलेबल है, कहीं ज्यादा ढूँढने की जरूरत नहीं है। प्लेलिस्ट पे जाओ, मेरे चैनल पे क्लिक करो, प्लेलिस्ट पे जाओ, प्लेलिस्ट में unit two, M two unit two की प्लेलिस्ट मिलेगी। उसमें आप एक एक वीडियो बनाया है पचास पचास चालीस चालीस मिनट का, उसमें सारे PYQs की कवर्ड है, ठीक है, है ना। उनको चेकआउट कर लो क्योंकि वो ऑलरेडी मैं करा चुका हूँ, सेम सेम क्वेश्चन है, और प्लीज उनको कर लेना। क्यों? क्योंकि जैसे मैंने कहा था, शेयर करके दिखा रहा हूँ स्क्रीन, ठीक है। आप पुराने उठा के देख लीजिए। आप क्वेश्चन नंबर थ्री का बी वाला पार्ट देख रहे हैं, ये 2020 में भी पूछा गया, ठीक है। फिर आप आगे जाइए, वही सेम क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री का बी वाले पार्ट में ही आया, ठीक है, है ना। फिर और देखो क्वेश्चन नंबर थ्री का जो सी वाला पार्ट है उसमें एम बाई के लॉग वाला क्वेश्चन, यही आप देखोगे तो आगे वापस से पूछा गया, कहाँ पूछा गया, अच्छा यहाँ नहीं पूछा गया, इधर पूछा गया, ठीक है। एम बाई के लॉग वाला question, so M by K log वाला क्वेश्चन 2020 में भी पूछा गया है, एम बाई के लॉग वाला क्वेश्चन 2021 में भी पूछा गया है, 2022 में क्या क्या पूछा गया देखो, टू के एक्स बाई एम वाला क्वेश्चन, तो यही टू के एक्स बाई एम वाला क्वेश्चन जो है वो इधर भी पूछा गया ऑप्शन में आपके, नहीं एक ही बार पूछा गया, ठीक है। सो देखिए मेरा कहने का मतलब ये है कि यही फिक्स्ड क्वेश्चन है जो बार बार कंटिन्यूसली पूछे जा रहे हैं, ठीक है, है ना, और यही फिक्स क्वेश्चन आपको करना है। जाने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट बात सुनो, जो चीज मैंने एकदम स्टार्टिंग में बताई थी उस चीज को वापस दोहरा रहा हूँ। आपका पेपर पिछले तीन साल से सेम आ रहा है, हर बार आपसे क्या पूछा जा रहा है, 2020 में, 22 में, 23 में, Newton's law L R circuit rectilinear, Newton's law L R circuit rectilinear. अगर आपके पास समय कम है, आपने ज्यादा पढ़ाई की नहीं, आपको समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं, तो या तो आप क्या करेंगे, इसको, इसको और इसको, इन तीनों को पढ़ के चले जाएं, या फिर आप इसको, इसको और इसको, इन तीनों को पढ़ के चले जाएं, ठीक है। ज्यादा इजी कौन सा है तो इन सब में मेरे हिसाब से, मेरे हिसाब से सेकंड वाला पार्ट ज्यादा इजी है, ठीक है। मेरी प्लेलिस्ट पे जाओ, ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी का एक वीडियो है, मात्र एक वीडियो देखना है, उसमें जितने क्वेश्चन है सिर्फ वही कर लोगे, वही एग्जाम में आता है। Fourier circuit, sorry, Fourier heat flow का वीडियो है, एक ही वीडियो है, दो चार क्वेश्चंस कराए हैं, बहुत इजी क्वेश्चंस है इसके, ठीक है, है ना। और रहा बचा आपका क्या, आरसी सर्किट, ठीक है। आरसी सर्किट का भी एक ही वीडियो है, पूरा Linear Differential Equation पे वीडियो है, ठीक है, है ना। और तो और मैं आपको फिक्स्ड क्वेश्चन भी बता दे रहा हूँ, आरसी सर्किट में अगर आएगा तो कौन सा आएगा, ठीक है, दिखाऊं, देखो ये जो क्वेश्चन दिख रहा है ना, क्वेश्चन नंबर फोर का बी वाला पार्ट, इसी को लेके हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी है कि क्वेश्चन आएगा ये वाला, ठीक है, है ना। नहीं तो फिर इसके अलावा जो ऑप्शन में है आरसी सर्किट का, कहाँ गया ये वाला, नहीं तो आरएल सर्किट है, ये क्वेश्चन नंबर फोर का जो बी वाला पार्ट दिख रहा है, ठीक है है ना? तो अब देखो क्वेश्चन नंबर फोर का ये बी वाला पार्ट दिख रहा है ना, ये वाला क्वेश्चन ध्यान से देख लो इसको, ठीक है, कराया भी हुआ है पहले। फिर क्वेश्चन नंबर फोर का बी वाला पार्ट, ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, फिर आगे जाके वापस से क्वेश्चन नंबर फोर का बी वाला पार्ट, ठीक है, है ना। तो ये तीनों क्वेश्चन के जो बी वाला पार्ट है, वीडियो पॉज कर करके देख लेना। यही तीन क्वेश्चंस में से एक क्वेश्चन आने की बहुत हाई पॉसिबिलिटी है कल के एग्जाम में। तो अगर किसी को स्ट्रैटेजी चाहिए कि मेरे को बहुत ही लिमिटेड पढ़ के जाना है, मुझे ज्यादा समझ में नहीं आ रहा है, मेरे को सिर्फ पास होने का है, ठीक है, कैसे दो तीन क्वेश्चन बना लूँ, तो मेरा आपको ये सजेशन रहेगा कि आप क्या करेंगे, आप सिर्फ ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी का प्रैक्टिस करें, आप सिर्फ और सिर्फ फूरियर हीट लॉ का प्रैक्टिस करें, दोनों बहुत ही ज्यादा ईजी हैं, इनको कर प्रैक्टिस कर लो, और फिर आरसी सर्किट के जो मैंने तीन क्वेश्चन बताए हैं, बस इन तीन क्वेश्चन को करके चले जाओ। सॉल्यूशन कहाँ मिलेंगे उन तीनों क्वेश्चन के? तीनों क्वेश्चन के सॉल्यूशन आरसी सर्किट के वीडियो में ही अवेलेबल है मेरे इसमें प्लेलिस्ट पे, ठीक है। चलिए फिनिश करते हैं इस लेक्चर को। Thank you for watching this guys, and कुछ और चीज़ की रिक्वायरमेंट होगी तो प्लीज बताना, ठीक है।